Hello students, welcome to your English class. Students, आज आज हम आपकी बिहाइव बुक की poem number three rain on the roof discuss करेंगे। स्टूडेंट्स, ये जो पोएम है इसके जो पोएट है वो है कोट्स किनी, और इन दिस पोएम जो है the poet is describing a scene when he was sitting in his hostel's dormitory and it started raining outside. तो बच्चों, ये पोएम जो है पोएट ने तब लिखी थी जब वो अपने हॉस्टल की डॉर्मेटोरी में बैठे हुए थे और बारिश होने लगती है बाहर। तो बच्चों, इस पोएम का जो टाइटल है रेन ऑन द रूफ, तो उससे हमें ये तो पता ही चल गया होगा कि ये जो पोएम है यहाँ पर हम किस चीज़ के बारे में बात करेंगे। बताओ बच्चों, किसके बारे में बात करेंगे? ऑब्वियस है रेन के बारे में। तो यहाँ पर बात हो रही है रेन की। अब जब बच्चों बारिश होती है तो पोएट को कैसा लगता है, उनको कैसा फील होता है, इन सारी चीज़ों को उन्होंने डिस्क्राइब किया है इन दिस पोएम। चलिए बिगिन करते हैं पोएम को। When the humid shadows hover over all the starry spheres. अब ह्यूमिड शेडोज का यहाँ पर मतलब है बच्चों, यहाँ पे कहा जा रहा है क्लाउड्स को। ह्यूमिड शेडोज यहाँ पे कहा गया है क्लाउड्स को, स्पेसिफिकली जो रेनिंग क्लाउड्स होते हैं, जो बारिश वाले बादल होते हैं, उनको ह्यूमिड इसलिए कहा गया है because they are full of moisture, और वही क्लाउड्स जो हैं that are full of moisture, उन्हीं से जो है रेन गिरती है। सो, ऐसे बादल जब आसमान में इन स्टारी स्फेयर्स के ऊपर हॉवर करते हैं, ठीक है ना, स्टारी स्फेयर्स का मतलब है कोई भी particular area of activity. Starry इसलिए क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे स्टार्स हैं आसमान में, एंड स्काई इन सभी स्टार्स से लिटअप है, वो इन सभी स्टार्स से जो है चमचमा रही है। तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं इन दो लाइंस में कि जब ऐसे बादल इतने सुंदर, जब आप कह सकते हैं सारा का सारा आसमान तारों से, स्टार से लिटअप हो रखा है, उस समय पे जब ये हॉवर करते हैं उनके ऊपर तो क्या होता है। And the melancholy darkness gently weeps in rainy tears. तो ये कह रहे हैं जब ऐसा होता है तो उसके साथ साथ जो डार्कनेस होती है, एंड डार्कनेस को क्या कहा गया है, मेलनकली। डार्कनेस को मेलनकली कहा गया है। इसका यहाँ पर जो मेलनकली वर्ड है इसका क्या मतलब है, सैडनेस। अब यहाँ पे ये जो डार्कनेस है इसका मतलब क्या है, डार्कनेस यहाँ पर रेफर कर रही है नाइट को, ठीक है ना। डार्कनेस का मतलब यहाँ पर क्या है, नाइट। ये एक सिचुएशन क्रिएट कर रहा है कि तब जब ऐसा होगा तो क्या होगा।
कि ये जो शैडोज हैं that are clouds जो कि हॉवर करेंगे ओवर the starry spheres, ठीक है ना, यानी कि ब्यूटीफुल जो लिटेड अप स्काई है, जो चमचमाती तारों से भरी हुई जो आसमान है, that is full of stars, और जो नाइट होगी सैड होगी और क्राई करेगी थ्रू रेनी टीयर्स, और वो रोएगी कैसे? अपने बारिश वाले आंसुओं से। This is this is mentioned here, gently weeps in rainy tears, जब ऐसा होता है। What a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. What a bliss to press the pillow. इसका मतलब कितना ही अच्छा लगता है जब आप अपने पिलो पे लेट जा, आप अपने पिलो पर लेटे हुए होते हो, ठीक है ना, और अपने पिलो पे लेट जाना या अपने पिलो पे अपना सर रखना कितना बढ़िया लगता है। जब हम बिल्कुल जो है सारे वर्क से फ्री हो जाते हैं, अपने बेड पर लेटते हैं, अपने पिलो पर जो है हम अपना सर रखते हैं, तकिए पे अपना सर रख करके जब लेटते हैं तो वो मोमेंट बहुत अच्छा लगता है। Of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. मतलब कि पोएट कह रहे हैं कितना ही अच्छा लगता है इस मौसम में अपने बेड के अंदर लेट जाना और जो बारिश की बूंदें, बूंदों की जो आवाज़ आती है ऑन the roof, जो छत पर बारिश की बूंदें गिरती है उसकी जो आवाज़ आती है, जैसे कि बारिश होती है अगर टीन की छत हो, ऊपर जो है छत पर रूफ पर जो है टीन शीट, टीन शेड डला हुआ होता है या फिर वुडन रूफ होती है, लकड़ी की रूफ होती है, तो आवाज़ आती है। तो वो जो पैटर्न होती है, जो आवाज़ होती है, उसको सुनने में जो पोएट हैं उनको बहुत अच्छा लगता है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि ये पोएम है वो ये जो पोएम है वो इंस्पायर्ड है किस चीज़ से, कि जब पोएट अपने हॉस्टल में थे, वो एक डॉमिटोरी में थे, तब बाहर बारिश हो रही थी एंड तब उनको बहुत अच्छा लगा एंड हमें भी बहुत अच्छा लगता है, राइट। हमारा भी मन करता है कि जब कभी बारिश हो हम अपने रूम के अंदर हों, हम अपने बेड में हों एंड हमें हॉट चॉकलेट मिल जाए, है ना, हम कोई मूवी देखें या फिर हम आराम से जो है सो जाएं एंड बारिश की जो आवाज़ है वो हमें सुनाई देती रहे। सो सिमिलरली जो पोएट है ना उनको भी ऐसा ही लग रहा है कि जब ऐसा होता है बाहर की जब बारिश आने वाली होती है एंड जो नाइट है वो it's crying weeping through rainy tears, right. तो कहा गया है कि नाइट जब रोती है तब बारिश आती है, ऐसा पोएट ने बताया है जस्ट टू शो। तो उन्होंने कहा है कि तो उनको अच्छा लगता है कि कितना मज़ा आता है that you are lying in bed और तुम सुन सकते हो उन बारिश की बूंदों की आवाज़ को। That is why he is saying so.
Every tinkle on the shingles has an echo in the heart. यहाँ पे poet has describe very beautifully कि जब रेन होती है तो उनको कैसा लगता है। Now tinkle means to make a ringing sound, एक रिंगिंग साउंड को प्रोड्यूस करना, एंड शिंगल्स का मतलब होता है rectangular wooden tiles that are used on roofs to that are, uh, used on the roofs of the house. तो बच्चों पोएट कह रहे हैं जब ऐसी आवाज़ आती है तो it has an echo in the heart, जो उसकी आवाज़ है वो मेरे मन के अंदर, मेरे दिल के अंदर, मेरे हार्ट के अंदर जो है जो आवाज़ है जो गूंजने लगती है। एंड वो क्या आवाज़ है, वो कहते हैं and a thousand recollections weave their air thread into woops. तो यहाँ पर जो है पोएट जो है वो कह रहे हैं कि जैसे ही मैं ये आवाज़ सुनता हूँ, वो आवाज़ है वो मेरे मन के अंदर गूंजने लगती है, इको होने लगती है, वो मेरे मन के अंदर जो है गूंजने लगती है, इको होने लगती है। तो वो काफ़ी सारी जो है ड्रीमी फैंसीज हैं वो, या जो ड्रीमी फैंटेसीज हैं वो मेरे मन में चलने लगती हैं, वो मेरे दिमाग में चलने लगती हैं, पोएट बोल रहे हैं। फिर वो कहते हैं into busy being, into busy being start, इसका मतलब है कि शुरू हो जाती हैं, बन, बनना जो है वो स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। बिजी बीइंग स्टार्ट यहाँ पर जो है उनका जो ये प्रोसीजर है वो शुरू हो जाता है, यानी कि मन में दिमाग में जो है वो जो फैंटेसीज हैं वो चलने लगती है। बारिश ऊपर हो रही है, बारिश की आवाज़ आ रही है और मन में जो है अच्छे अच्छे जो है फैंटास्टिक जो है ख्याल चल रहे हैं, फैंटेसीज क्रिएट की जा रही हैं दिमाग के अंदर, वो सब कुछ जो है प्रोसीजर जो है शुरू हो जाता है। Next he says and a thousand recollections weave their air threads into woof. बहुत सारी पुरानी रिकलेक्शंस जो कि पुरानी यादें हैं, मेमोरीज हैं जो है वो उनके मन में बुनने लग जाती हैं। वीव हम क्या करते हैं बच्चों, क्लोथ्स को, वो ही वो कह रहे हैं कि वो जो अपने थ्रेड्स हैं मेरे मन में धीरे धीरे से उनको वीव करना शुरू कर देते हैं इनटू वूफ। अब वूफ का मतलब क्या होगा, बेसिकली एक प्रोसेस होता है इन द वेफ्ट, जब वीपिंग करते हैं तब थ्रेड्स होते हैं उनको एक तरीके से रन करते हैं, they run from side to side in a loom to जो धागे होते हैं वो लूम में जो है ए, एक साइड से जो है बुने जाते हैं, एक साइड से दूसरी साइड बुने जाते हैं लूम के अंदर, तो वो जो प्रोसीजर होता है उसको ही जो है वूफ कहते हैं। और तो यहाँ पर भी जो पोएट हैं ही is saying कि जिस तरीके से जब ये आवाज़ आती है मुझे रेन की, लाइक रेन की पैटर्न सुनता हूँ तो मेरे मन में एक आवाज़ गूंजने लग जाती है, मेरे दिमाग में बहुत सारी फैंटेसीज जो हैं वो बनने लग जाती हैं। दे स्टार्ट टू वीव। यहाँ पे वूफ का जो यूज़ किया गया है वो इसके साथ सिंक्रोनाइज कर सकें, ये पोएट यहाँ पर कह रहे हैं। As I listen to the patter of the rain upon the roof, मतलब ये सारी चीज़ें मेरे मन में चलती हैं जब मैं रेन की यानी रेन ड्रॉपलेट्स की आवाज़ को सुनता हूँ, जब वो मेरे रूम की रूफ से टकराती हैं, तो ये पोएट यहाँ पर कह रहे हैं। Now in memory comes my mother as she used in years agone. अब जो है पोएट आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। अब पोएट जो है यहाँ पर अपनी मदर को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं पोएम में। वो यहाँ पर कहते हैं कि जैसे ही वो जो रेन की पैटर की जो साउंड है उसको सुनते हैं तो उनको उनकी मम्मा की, उनकी मदर की जो है वो याद आ जाती है कि कैसे उनकी मम्मा जो है उनको आराम से उनके पास बैठ, बैठती थी, उन्हें प्यार करती थी और then उनको सुला देती थी। तब जब तक रात नहीं हो जाती थी तो वो शाम को उनके पास बैठी, बैठती थी, उनको सुलाती थी, उनको प्यार करती थी। सो, अब जो उनकी मदर है वो उनके साथ नहीं है। She is no more, that is why उन्होंने लिखा है as she used in years agone. Agone मतलब जो चीज़ जा चुकी है। As she left, she has left the poet, she has gone from this world. उनकी मम्मा जो है वो मर चुकी हैं। To regard the darling dreamers ere she left them till the dawn. Ere का मतलब है यहाँ पर बच्चों बिफोर से। वो कहते हैं कि मेरी मदर मुझे अपना डार्लिंग समझती थी एंड वो उनकी, उनको कभी भी जो है डिस्टर्ब नहीं करती थी, उनको सोने देती थी। और बच्चों सभी की मम्मी जो होती हैं वो ऐसी होती हैं, वो अपने बच्चों को डार्लिंग मानती हैं और अपने बच्चों की सुख सुविधाओं का, सब चीज़ों का बहुत ख्याल करती हैं। उनको नींद से जो है कभी जगाती नहीं है, उन्हें डिस्टर्ब नहीं करती, उनको सारे कंफर्ट जो है लाइफ के प्रोवाइड कराती हैं। सेम थिंग जो है पोएट भी बता रहे हैं अपनी मम्मा के बारे में। ओह I feel her fond look on me.
पोएट कहते हैं कि मेरी मदर जो है वो मुझे देख रही है। कैसे? As I list to this refrain list यहाँ पर जो वर्ड यूज़ किया है पोएट ने, वो शॉर्ट फॉर्म में लिसन की तो ये लाइन हुई as I listen to this refrain which is repeated again and again which is played upon the shingles by the patter of the rain अब जब बारिश गिरती है रूफ टॉप पे बच्चों तो उसकी आवाज़ तो एक एक जैसी होती है, वो चेंज थोड़ी ना होती है। हाँ जब बहुत तेज़ हो जाती है तो चेंज हो जाती है, लेकिन उसके बाद अगर वो तेज़ ही रहती है बारिश तो वॉइस जो है उसकी, वो जो साउंड है वो सेम ही रहती है, इसलिए रिफ्रेन वर्ड यूज़ किया है। और ये कह रहे हैं कि जब इस तरीके का मौसम होता है तब मुझे मेरी मदर की याद आती है। मेरी मदर जो अब नहीं है, जो तब थी, मुझे अपने पास सुलाती थी, you know मुझे डिस्टर्ब नहीं करती थी। मैं सपने देखता था, वो मुझे कभी भी उठाती नहीं थी सोते हुए एंड मुझे सोने देती थी एंड मुझे अभी भी ऐसा लगता है जब मैं इस आवाज़ को सुनता हूँ कि मेरी मदर जो है वो मुझे सुन रही है कि किस तरीके से I am क्या कहते हैं वो which is played upon the shingles वो कहते हैं कि किस तरीके से मैं सुनता हूँ उस रेन के पैटर को, जिस तरीके से वो उस पर रूफ पर गिरती है। पोएट को लगता है कहीं ना कहीं जो उनकी मदर है इस वाले मौसम में उनके पास है because ये जो रेन है ये उनकी ब्यूटीफुल मेमोरीज को ताज़ा कर देती है, वापस लेकर आती है। तो यहाँ अगर हम बात करते हैं इस पोएम की, तो जो पोएट हैं वो हमें बताना चाहते हैं कि जो रेन है राइट उसकी नेचुरल हीलिंग है, वो कितनी ज़्यादा कितनी ज़्यादा नेचुरल हीलिंग कर रही है इंस्पाइट the fact कि वो अकेले होंगे मे बी एंड उन्होंने जब ये पोएम लिखी तब उनको उनकी मदर की याद आई, ये तभी पॉसिबल हो पाया है ना, जब उनको इस रेन की आवाज़ सुनाई दी ऑन the roof top. उनकी बहुत सारी मेमोरीज़ हैं, वो ताज़ा हो जाती हैं। हम नेचुरली भी यही करते हैं, अपनी मदर के बारे में सोचते हैं तो एवरीबडी फील्स गुड। मम्मा के बारे में सोच के आपको भी अच्छा लगता है, मुझे भी अच्छा लगता है, सभी को अच्छा लगता है, क्योंकि मम्मा होती ही ऐसी हैं। दैट इज़ वाई पोएट बताना चाहते हैं कि रेन उनकी लाइफ में इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। उनकी लाइफ में रेन की क्या इंपॉर्टेंस थी, यही हम देखते हैं इस पोएम में। ओके बच्चों, तो ये पोएम मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी। Now let us discuss some poetic devices of this poem. सबसे पहले हम एलिट्रेशन की बात करते हैं। एलिट्रेशन मैंने आपको पहले भी बताया है, जब आपका एक लाइन में सिमिलर लेटर से जो हैं कुछ वर्ड्स जो हैं वो पास पास जो हैं एक दूसरे के प्लेस किए गए हों। जैसे कि थोड़ा यहाँ बच्चों टाइपिंग में मिस्टेक हो गई है, यहाँ थोड़ा बच्चों टाइपिंग में मिस्टेक हो गई है, ये आपकी पोएम की फर्स्ट लाइन है ह्यूमिड शेडो हॉवर, या ह्यूमिड शेडो तो टाइप हो गया, हॉवर रह गया है। तो ह्यूमिड और हॉवर दोनों वर्ड में एच से स्टार्ट हो रहे हैं, हमारे लेटर एच से स्टार्ट हो रहे हैं, यहाँ एलिट्रेशन है। फिर सेकंड लाइन में भी है स्टारी स्फेयर्स, वो भी यहाँ पर टाइप नहीं हो पाया है बच्चों, I am so sorry for that. तो सेकंड लाइन में स्टारी स्फेयर्स भी दोनों एस से शुरू हो रहे हैं, यहाँ भी एलिट्रेशन है। Then press the pillow में प्रेस और पिलो दोनों पी से हैं। Then cottage chamber में दोनों कॉटेज और चैम्बर सी से स्टार्ट हो रहे हैं। लाई लिसनिंग एल से स्टार्ट हो रहे हैं, बिजी बीइंग बी से स्टार्ट हो रहा है, डार्लिंग ड्रीमर्स भी डी से स्टार्ट हो रहा है। तो ये सब आपके एलिट्रेशन के कुछ एग्जाम्पल्स हैं। Then हम बात करते हैं पर्सोनिफिकेशन की। Here in this poem darkness, अंधेरा, it is personified. Darkness is actually not a living thing, आप सबको पता है डार्कनेस कोई लिविंग थिंग नहीं है, बट उनको पर्सोनिफाई किया गया है क्योंकि उसके आगे मेलनकॉली वर्ड लगाया गया है, और मेलनकॉली जो है वो सैडनेस है, या आप कह सकते हैं एडजेक्टिव है। ये किसके आगे लगाया जाता है बच्चों? एडजेक्टिव जो होता है वो किस वर्ड के आगे लगाया जाता है? नाउन्स के आगे लगाया जाता है। तो सिमिलरली यहाँ भी जो डार्कनेस है इसको पर्सोनिफाई किया गया है। Then हमारी नेक्स्ट जो, अ, लिटरेरी डिवाइस है वो है ओनाटा, ओनामेटोफिया। और बच्चों ओनामेटोफिया मैंने आपको बताया भी है पहले भी, ये साउंड वर्ड्स होते हैं that are use for some dramatic effect. Sound words हैं जिन्हें कि हम ड्रामेटिक इफेक्ट के लिए यूज़ करते हैं, वो आपका ओनामेटोफिया होता है। और यहाँ पर आपका वर्ड पैटर यूज़ हुआ है दो बार पोएम में, और पैटर वर्ड का मीनिंग है साउंड ऑफ रेन ड्रॉप्स, बारिश की बूंदों की जो आवाज़ होती है जब बारिश छत पर गिरती है, रूफ टॉप पर गिरती है, तो उस साउंड को जो है पैटर वर्ड से यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ ओनामेटोफिया है। Then हम बात करते हैं पोएम की राइमिंग स्कीम की। आपकी पोएम की जो राइमिंग स्कीम है वो है A B C B D E F E. I hope बच्चों आपको पोएम अब क्लियर हो गई होगी, literary device and rhyming scheme भी आपको समझ आ गई होगी। Thank you students, have a very good day.